स्रिष्टी की उत्पत्ती से कोई है जो हम सब की जिन्दगी में एक एहन भूमिका निभाता आ रहा है जिसके बिना जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती जिसकी जरूरत हमेशा थी, है और रहेगी ऐसा आतुलनी है, अद्विती है, अप्रतिम शब्द है गुरू गुरू दो अक्षरों में समाया एक संपून शब्द है जिसमें पूरे ब्रह्मान्द का ज्यान समाया हुआ है इस शब्द को परिभाशित करें तो गु का मतलब अंधकार और रू का मतलब प्रकाश जो अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाए, उसे गुरू कहा गया है गु का मतलब होता है अंधकार और रू का मतलब होता है प्रकाश अज्यानता रूपी अंधकार में जो ग्यान का दीपक जला दे वो सच्चा गुरू होता है दुनिया के किसी भी क्षेतर में महारत हासिल करने के लिए टीचर, उस्ताद यानी गुरू की जरूरत होती है जैसे बिना प्रशिक्षक के कोई गहरे पानी में तैर नहीं सकता मतलब महारत हासिल करने के लिए गुरू की जरूरत पढ़ती है जब दुनियावी ग्यान में काबलियत हासिल करने के लिए गुरू की आविशकता है तो रूहानियत का ज्यान बिना गुरू के कैसे संभव है? वहाँ कैसे जाएंगे? किस तरह जाएंगे? क्या उसके लिए गाइड की जुरूरत नहीं है? हर दर्म में लिखा हुआ है, जुरूरत ही जुरूरत है और जुरूरत रहेगी इस रिष्टी पर कोई भी ऐसा प्राणी नहीं जो बिना गुरू के आगे बढ़ सके स्वयम भगवान होते हुए भी श्री कृष्ण ने संदीपन रिशी को अपना गुरू बनाया श्री राम जी ने वशिष्ठ जी को अपना गुरू बनाया राम कृष्ण ते को बढ़ो तिनहूं भी गुरु कीन तीन लोक के नाय का गुरु आगे अधीन इतिहास में दर्ज है कि मीरा ने गुरु रविदास जी को कबीर जी ने स्वामी रामानंद जी को गुरु बनाया था अधा ये तो स्पष्ट है कि आदिकाल से अब तक जिसने भी भगवान को पाया गुरु के सानिध्य में ही पाया इतने महान होते हुए भी इन्होंने गुरु धारन किया तो क्या हमें गुरु की जरूरत नहीं? जरूरत है क्योंकि इस धर्ती पर पहला कदम रखने से पहले ही मां हमारी गुरु होती है जो हमें बोलना, बैठना, चलना, पहनना, खाने का सलीका सिखाती है यानि मां अपने बच्चे के जीवन के सफर को खूबसूरत बनाने का हर संभव प्रयास करती है इसलिए मां को भगवान से भी बड़ा दर्जा दिया गया है जीते जी मां अपने बच्चे के लिए हर पल चिंतित रहती है कि उसके बच्चे को कुछ हो न जाए पर मौत के बाद उसके बच्चे का क्या होगा वो कहां जाएगा कौन उसे आगे समभालेगा भगवान से बड़ा दर्जा प्राप्त करने वाली जीवन दाइनी मां भी इस बारे में असमर्थ हो जाती है इस अनसुलजी पहेली का समाधान सिर्फ और सिर्फ गुरू के पास ही है क्योंकि गुरू हमारे जन्म से लेकर मरने तक और उसके बाद के सफर का भी गाइड होता है इसलिए गुरू को मा और भगवान से भी उचा दर्जा प्राप्त है एक सवाल अपने आप से जरूर पूछिए क्या हमारी आने वाली पीडियां आदिकाल से चले आ रहे गुरू के ज्यान के बिना जीवन में सुक शान्ती वा तरक्की हासिल कर पाएंगी क्या वो अपने रिष्टे नातों के प्रती वफादार रह पाएंगी क्या वो नशों वा बुराईयों से निजात पा सकेंगी क्या वो मानसिक वा सामाजिक तनाव से मुक्ति पा सकेंगी अगर आपका जवाब ना है तो फिर क्यों हम अपने भविश्य को गुरूं की पावन शिक्षाओं से दूर कर दुखों के सागर में डुबो रहे हैं गुरू ही है जो अपने दिव्य ग्यान से समाज को बुराईयों से दूर कर उन्हें सही पत पर अग्रसर करते हैं आप सबको ओम हरी अला राम वही गुरू गौड खुदा रब की कसम आज के बाद ये तीन बुरे काम कभी न करना नंबर एक नशे ना करना शिराब ना पीना नंबर दो मास अंडा ना खाना नंबर तीन पती पतनी का रिस्ता सही है पती पतनी के बिना उमर में अगर कोई बड़ा है तो माबाप बराबर का है तो बहन बाई और छोटा है तो बेटे बेटी के समान मानना है ये तीन वचन मांगते हैं आप से तीन वचन गुरू है तो हर समस्या का समाधान संभव है लेकिन अफसोस की बात है जो भारत हमारे अतिवंदनिये रिशिमोनी वगुरू के ज्ञान की वजह से पूरी दुनिया में विश्व गुरू के रूप में विख्यात था आज उसी देश में हमारी भारतिय संस्कती और हमारे वेदों के ज्ञान को समाप्त करके हमें ब्रहमित किया जा रहा है कि हमारी तरक्की आधुनिक विख्यान से होगी ना कि धर्मों के ज्ञान से गुरू ओने पीर पैगंबरों ने रिशी मुनियों ने ब्यान किया लेकिन गुरू भी ना गती नहीं जब तक गुरू मिलता नहीं उन पवित्र गरंथों की भी समझ इंसान को पूरी नहीं आती वो तो रोहानियत के पवित्र गरंथ है ज़रा सोच के देखिए दुनियावी गरंथ जो है स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे उनकों नहीं डंग से समझ सकते जब तक उस्ताज टीचर मास्टर ना पढ़ाए आज वै ज्यानिक छोटी सी खोज के लिए अर्बों रुपए खर्च करते हैं और उस पर भी इतराते रहते हैं लेकिन हमारे गुरों ने हजारों साल पहले ही सब कुछ बता दिया था कि ब्रह्मांड में लाखों सूरज नक्षत्र हैं और ऐसी सैकडों दुनिया हैं जहां जीवन संभव है जिसे विज्ञान आज मान रहा है आधिकाल से हमारे धर्म शास्त्रों में लिखा है कि इनसान शाकाहारी है और विज्ञान आज 21 सदी में आकर इसे मान रहा है कि हम शाकाहारी हैं जो विज्ञान को मानते हैं साइंस को मानते हैं उनके लिए हम बता दें हम जिसकी चर्चा कर रहे हैं वो महाविज्ञान है विग्यान तो कल बनी है क्योंकि धर्म सबसे बड़े महा विग्यान है धर्म से ही निकली एक छोटी सी कड़ी है छोटी सी बूंध है जिसका नाम विग्यान है वरना बेदों में बताया है लाखों चंद्रमा, लाखों सूरज, लाखों नक्षत्र और नासा साइंस के इंदरे अमेरिका ने आठ साल दस साल पहले खोजा है खगोल में बहुत सारे चंद्रमा दिख गए हैं बहुत सारे सूरज नजर आ गए हैं उन्होंने दस साल पहले बताया है धर्मों में हजारों साल पहले वो हूब हूब लिखा हुआ मिलता है का महत्वनकार कर हम अपने जीवन का अस्टित्व ही फो देंके। क्योंकि सिर्फ और सिर्फ गुरू ही है जो लोगों में इंसानियत का जजबा भरता है। जिस दिन इस धरा पर इंसानियत का जजबा खत्म हो जाएगा तो ये धरा एक पल में समाब्त हो जाएगी। आप फूल के मानिद खिल जाएंगे चाहे कितना भी कीचड़ है समाज में कामबाशना, कुरोद, लोब, मो, अंकार, मन, माया, ठग्गी, बेमानी, भ्रस्टा, चार, जुल्मो, सितम बड़ी मचली छोटे को खारिये, उससे बड़ी उसको खारिये आप समझ गए होंगे, बुरा हाल है, बुरा हाल समाज का यहां दिखावा बढ़ता जा रहा है, धर्म को मानने वाला कोई-कोई है कोई-कोई, सो दिनो दिन, दिनो दिन, लोग पचड़ रहे हैं अपने धर्म से दिखावा बढ़ रहा है बुराईयां बढ़ रही है नेक नियत और नेक इनसानों की गिंती कम है पर है बीजनाश नहीं हुआ जिसकी वज़ा से ये सारी दुनिया रुकी होई है अगर इनसानियत का जजबा जिस दिन खत्म हो गया तो यहां कोई कोई बचेगा जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ इनसानियत होगी गुरू रूप में अपने कर्तव्य का निर्वाह करते हुए गुरू समयानुसार अनेकों माध्यम का प्रयोग कर अपने शिश्यों की संभाल एक छोटे बच्चे की तरह करते हैं और कदम कदम पर उन्हें समझाते रहते हैं इसी कड़ी में गुरू जी ने पत्र वसंदेश भीज कर अपने शिश्यों का मार्ग दर्शन किया जिसे साध संगत में सेवादार द्वारा पढ़कर सुनाया गया धन्दन सत्गुरू तेरा ही आस्रा आप सब को पता ही है कि करोना महां बिमारी चल रही है इस से प्रभू सब को बचाएं इसके लिए मैं प्रभू से सुबा शाम प्रार्शना करता रहता हूँ हमारा ध्यान तो कूँज की तरह हमारे करोडों बच्चों में ही लगा रहता है हम वचन देते हैं कि ता उमर गुरू रूप में आपकी संभाल बढ़ चड़ कर करते रहेंगे हम रात को सोने से पहले वे सुबह उठते ही आप सब को दुआएं शा सतनाम मस्तान जी से मांग कर देते हैं कि आप सब तंदरुस्त वे सुखी रहें हमारे करोडों प्यारे प्यारे बच्चो आप ज़्यादा चिंता ना किया करो सत्गुरू राम जो भी करते हैं सो प्रतीशत ठीक करते थे करेंगे भी सो प्रतीशत ठीक आप नाम जपो वैसेवा करो प्रभू की सारी स्रिष्टी से बेगर्ज प्यार करो सभी धर्मों का स्तकार करो धन्दन सत्गुरू तेरा ही आस्रा गुरू हमेशा गुरू ही रहता है वो कहीं भी रहे उससे उसका गुरु तव कम नहीं होता गुरू हमारे भूत काल वर्तमान और भविश्य के सभी काज समार देता है गुरू जी की कोचिंग की बदौलत आज मैं स्पोर्ट्स थॉर्टी अफ इंडिया में अगर मार्गदर्शक सही मिल जाए तो दिशा भी सही मिल जाती है मैंने कहीं भी अकेला मैसूस किया मेरा गुरू मेरे साथ खड़ा मिला और उसने कभी जताया भी नहीं मेरे जीवन में अगर गुरू नहोते तो मैं समझता हूँ मैं बुरी संगत में फस्ता हूँ एक बुरा इंसान होता आज गुरू जी के वचन मानने से मेरा मेरे परिवार का पूरा जीवन सवर गया अगर मुझे गुरू जी ना मिलते तो मैं इस मकाम पर पहुंचने की बजाए दरदर की ठोकरे खा रहा होता गुरू जी ने समाज में लड़कियों को समान तरजा दिलाने के लिए अनिकों मुहिम चलाई हैं जो कि काबले तारीफ हैं उन्होंने ही हमारे सपनों को पंक दिये जब मैं मेडिकल एंटरंस की तियारी कर रहा था तो मेरे आसपास के बहुत बच्चे नशा करते थे वैं बुरी संगत में थे लेकिन मुझे हर पल अपने गुरू जी की पावण शिक्षाओं का एहसास रहता था जिस वजह से मैं बुरी संगत से हमेशा दूर रहा मेरा रोम रोम अपने गुरू जी के उकारों का करस्दार रहेगा ये मेरा गुरू का ही परताफ है कि आज मेरा परिवार और क्रोड़ो परिवार नस और बुराईयों से दूर इन जैसे लाखों करोड़ों लोगों की नर्कमई जिन्दगी को समार दिया है गुरू ने न सिर्फ इन लोगों को बलकि इनकी आने वाली पेडियों का भी जीवन समार दिया है गुरू ने गुरू का सानिध्य और उनकी प्रेरणा पाकर उनके शिश्य वो कर गए जिसे कोई सपने में भी सोच नहीं सकता था मैं गाओं की रहने वाली एक दियाती बेटी हूँ मैंने कभी सपने भी नहीं सोचा था कि इंटरनेशन लेवल पर मैं अपने देश का नाम रोशन कर सकूँ मेरे गुरू पापा कोश सैंट डॉक्टर एमेची ने मुझे सिम्डरन प्राणयाम के साथ योगा की एडवास टेकनीक सिखाई जिससे मेरा बैलेस, फ्लेक्सिबल्टी और स्टैमिना बढ़ता गया और आज डॉक्टर एमेची की बदोलत ही मैं योगा में पाँच बार वर्ड कप जी चुकी हूँ और चार बार एशिया में गोल्ड मैडल जी चुकी हूँ हम जैसी अनेको लड़कियां जो कभी प्लेयर बनने के काबिल भी नहीं थी, आज पुरी दुनिया में अपनी गेम्स में नंबर वन है ये सब गुरु जी की कोचिंग के बिना इंपोसिबल था मेरे लिए एशिया कब जीतना एक सपना ही था इस सपने को गुरु पापा कोच की कोचिंग वेप्रेयरना से हकीकत में बदलते देखा है मैंने गुरु के मारक दर्शन में हर इंपोसिबल को पोसिबल किया जा सकता है जीवन में मुझे हर पल एहसास करवाया गया था कि तो लाइफ में कुछ भी नहीं कर सकता हूँ और उस कॉन्फिडेंस की वजए से मेरी फेलेर लाइफ कब सकसेस में तबदील होगी मुझे पता ही नहीं चला मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं नेवी में जाऊंगा और नेवी में जाके पूरी दुनिया देख पाऊंगा दुनिया का कोई शायद ही ऐसा मुल्क हो जिसमें सीपोर्ट हो और मैंने ना दिखा हो एक छोटे सी गाओं का रहने वाला एक सधारान सा लड़का आज पूरी दुनिया गूम रहा है और ये सब मुनकिन हुआ है मेरे डॉक्टर सेंट एमेजी की वज़ा से 2016 में मैंने मौंटेंरिंग सभी फॉर्मल ट्रेनिंग पूरी करके अपने मौंटेंरिंग करियर की शुरुआत की थी और अभी 2019 में मुझे स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री की तरफ से बाशिगरी गलेशर के एक्स्पिडिशन में पाटिस्पेड करने का मुका मिला जिसकी लेंथ भी काफी जादा है 27 किलो मेंटर से जादा और मेरे लिए भी काफी चैलेंजिंग था कि किस तरह की चीजे वहां पर होंगी क्या आम यह कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे पर हमारे गुरुजी सेंट एमस जी ने जो मेथड ओफ मेडिटेशन आमें बताया है और समय समय पर जिस तरीके के टिप्स या गाइडन्स वो देते रहते हैं कि स्पोर्ट्स में होने के नाते आपको किस तरीके का लाइफ स्टाइल अपनाना चाहिए तो इन सब की वज़ पर जब गुरुजी का ससंग सुना तो उन्होंने बताया कि ऐसा कुछ नहीं है आप साकाहरी रहकर भी बाडी बना सकते हैं और गुरुजी की मैंने इनकों वीडियो देखी जिसमें वो वर्काउट करते नजर आ रहे हैं और मेरे अंदर एक जुनून पैदा हुआ वीडिय बनाऊंगा और गुरुजी के दिये हुए मार दर्शन से और उनकी शिक्षा से मैं आज सुद्ध साकाहरी होते हुए एशिया गोल्ड मेरे लिश्ट हुआ सच्चा गुरु कभी भी आपको गलत गाइड नहीं करता इसलिए जब सच्चा गुरु मिल जाए उस पर यकीन आ जाए तो फिर जिन्दगी बदलते देर नहीं लगती गुरु का कोई भी कदम बिना वज़ा नहीं होता उसके पीछे सिष्टी के कल्यान के लिए बहुत कुछ छुपा होता है सूरज पच्चिम में उग सकता है गुरु गलत हुए कभी हो नहीं सकता वो जो भी कार्य करता है अपने लिए तो करता ही नहीं अल्ला वाहिगरु राम के हुकमान उसार सद्गुरु मौला के हुकमान उसार और सब के भले की लिए करता है इश्क खुदा से और भरोसा गैरों पर ये महबत में मन्जूर नहीं आशिकों की मन्जिल रजा यार है डोलना आशिकों का दस्तूर नहीं परिस्थितियां चाहे कैसी भी हो रब से सच्चा प्यार करने वाले शिश्य कभी कदम पीछे नहीं हटाते अगर शिश्य अपने गुरु पर द्रड विश्वास रखता है तो गुरु कभी भी शिश्य का बाल भी बाका नहीं होने देता तो शास्तनाम शामस्तान जी के मुरीद कभी किसी मोड पे काल से मार नहीं खाते सत्गुरुन की उंगली पकड़ के संभाल करते थे करते हैं और अर्बो गुना बढ़के करते रहेंगे लाज रखते थे रखते हैं और अर्बो गुना बढ़के लाज रखते रहेंगे आपका फरस अच्छे करम करते जाओ शाहसतनाम शामस्तान जी दाता बाल बांका नहीं होने देते कोई आच आने ही नहीं देते if I look back in my life I personally feel that in one life I have seen many lives it would be absolutely correct if I say many lives and one master and that is शाहसतनाम सेंग जी and now his young incarnation in the form of Dr. St. MSG my whole life is his planning and my life would have shattered into pieces if his holiness was not there if his blessings and his guidance was not there in my life and even to imagine a single moment of my life or even I say a fraction of my life is incomplete without him or without my master I would like to conclude with few lines हाल की हुंदा जिन्दगी दा जे सद्गुर प्यारा ना मिल दा असी पठी चोख दे रेना सी जे तेरा सहारा ना मिल दा जब से गुरू जी मेरी जिन्दगी में आये हैं बहुत जादा मेरी जिन्दगी में परवर्तन आये हैं जैसे कोई भी कभी कोई गलत सोच आती है तो प्यारे सद्गुर की सीख याद आ जाती है प्यारे मुर्शिद मेरे बाप की तरह है जैसे एक बाप ने उंगली पकड़े होई होती है मुझे हमेशा ऐसा अन्भव होता है कि मेरी उंगली मेरे सद्गुर ने पकड़ रखी है कहने को तो मैं सासर वर्ष का जरूर हूँ लेकिन अभी भी मैं उनके लिए बच्चा ही and I would not be able to overcome my failures of life had Guruji won't have held my hands in those darkest hours of my life I think I won't have been to the place where I am today मेरी बेटी अमन जोतकर जदो दा जनम होया दोजार नोदे विच्तो दे पैर विलकुल मुड़े हो एसी अंदर नो ते उसनु देखके लगदा सिविये कदे भी जन्दिगी दे विच्चालनी सकूगी असी उनु बहुत सारे डॉक्टोस नो दिखाया पर सानु किसे ने गरांटी ने दिती के बच्चा ठीक होवेगा ओ दिवट डिवट डिवट अपरेशन दास दिन्दे उस्तो बाद सानु डेरा सिच्चा सोद्दा वेच लगण बारे केंप बारे पता लगया असी उनु केंप दे वेच लेकी आई इत्यो दा ट्रीटमेंट होया और अज मेरी बच्ची बिलकुल ठीक है इदा लगदा भी जेकर असी सानु गुरू जी ना मिले हों दे ता साड़ी जिन्दगी बिलकुल बेकार सी अज जे साड़ी जिन्दगी सौखी है ता गुरू जी दी रहमत करके ही वदी आई इसले सी गुरू जी दा तैदी लों ता नवद कर देया पिटाई दी बहुत बहुत रहमत होई गुरू जीवन दा ओ प्रकाश है जिस तो बगैर चारे पासे हने रा ही हने रा है गुरू जी साड़ी जिन्दगी चाए सानु जाओंदा मकसद मिल गया ता नहे मेरा गुरू जिसने सानु सचदा मारिक दिखाया अथे कुरूडा लोग का अंदर निस्वार्थ सेवा दा अजेहा जज़बा परे है कि आज जो वच चड़के इंसानें दिखेवा कर रहे हैं देरा सच्चा सौदा के अनुयाई पूज्जे हुजूर पिता संत डॉक्टर गुर्मीत राम रहीम सिंग जी इंसा के पावन दिशा निर्देशा नुसार दुनिया भर में सुख शान्ती वबाई चारे को कायम रखने के लिए हर नेक वब अच्छे कारे में बढ़ चड़कर हिस्सा लेते रहते हैं पूरी दुनिया में महामारी के रूप में फैली कोरोना बीमारी के दौरान भी गुरू के पावन दिशा निर्देश में अनुयाईयों ने अपनी जान की परवाह किये बिना घर घर जाकर लोगों को राशन मोहया करवाया और गाउं शहरों के साथ साथ सभी धार्मिक स्थलों को सैनिटाइज किया ऐसे ही सैकडो मानवता भलाई के कारे सिर्फ गुरू के सानिध्य में ही संभव हो सके हैं आज पूरे विश्व को जात पात धर्म मजहब वसंकीन मानसिक्ता से उपर उठकर सर्वधर्मसद्भाव की बेहत जरूरत है दुनिया को एक सूत्र में पिरो ने वा इंसानियत का पाठ पढ़ाने के लिए 29 अप्रेल 1948 को डेरा सच्चा सौदा की स्थापना हुई डेरा सच्चा सौदा के संस्थापक बेपरवाश शाह मस्ताना जी महराज दूसरी पात्षाही परमपिताश शाह सतनाम जी महराज और मौजूदा गद्धी नशीन संत डॉक्टर गुर्मीत राम रहीम सिंग जी इंसाने हिंदू, मुस्लिम, सिख, इसाई सभी को एक साथ बिठाकर सर्वधर्म संगम का संदेश दिया सच्छा सौधा में सर्वधर्म संगम कोई ओंच निच नहीं कोई चोटा बड़ा नहीं हिंदू, मुस्लिम, सिख, इसाई सभी धर्मों के मज़ब के लोग यहां बैठके अल्ला कह सकते हैं पासवड़ा वहिगरु बोल दे कोई हर्ज नहीं दूसरा राम बोल दे, तीसरा गौड बोल दे लेकिन दुनिया में ऐसा नहीं मस्जिद में जाके आप राम राम नहीं गा सकते मंदिर में जाके अल्ला हू नहीं बुला सकते और आप गिर्जे में जाके वहिगरु नहीं गा सकते और गुर्द वारे में जाके आप गौड गौड नहीं गा सकते क्योंकि ये असूल बने हुए है कि वहां तो वही चीज बोली जाएगी पर साही मस्ताना जी ने, शास्त नाम जी दाता रहबर ने ऐसत ये आश्रम, ऐसी ये सच्छा सौधा बनाया कि जिसमें सेवा, सुम्रन और सर्व धर्म संगम सभी को आपस में प्यार करो बेगरज नी, सुआर्थ, कोई उचनी, कोई छोटा वड़ा नी, सब एक मालिक की उलाद हैं और एक ही सब का मालिक है हमारे गुरू, पीर, फकीर, सृष्टी के कल्यान के लिए मानव जाती के सभी धर्मों के लोगों को अपनी पावन शिक्षाओं से एक साथ जोड़ कर इंसानियत को जिन्दा रखे हुए हैं ऐसे महान गुरूं को हम शत शत नमन करते हैं जिनकी पावन शिक्षाओं पर चल कर आज करोड़ों परिवार नर्क मई जिन्दगी से निकल कर खुबसूरत जिन्दगी जी रहे हैं धन धन सत्गुरू, तेरा ही आसरा